सभी का tech study ITI YouTube channel पर प्लम्बर ट्रेड थ्योरी क्लासेस में आज ही आपका पार्ट 17 होगा, जो कि सीबीटी एग्जाम NIMI questions की सीरीज चल रही है उसमें। एंड प्लेलिस्ट में सारे वीडियो सीरियल वाइज ऐड हैं, आप उन्हें जाके पूरा जरूर देखिएगा अगर आप प्लम्बर ट्रेड थ्योरी में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं उस केस में। बाकी जो अन्य आपके सब्जेक्ट हैं लाइक ट्रेड थ्योरी के साथ साथ आपका एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, मैथ यानी वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस और ड्राइंग, उसकी भी प्लेलिस्ट है, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। अगर आप किसी और ट्रेड से बिलोंग करते हैं, आपका कोई और फ्रेंड किसी और ट्रेड से आईटीआई कर रहा है, उसके साथ भी आप अदर प्लेलिस्ट शेयर कर सकते हैं जहाँ से अपनी पढ़ाई कर पाएगा चैनल पे। तो आप लोग चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के यूट्यूब फैमिली के साथ जरूर जुड़िएगा Tech Study ITI, एंड साथ में वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और tech study ITI Telegram channel पर जुड़ जाइएगा, वहाँ पे सभी तरह की रेगुलर इन्फॉर्मेशन और पीडीएफ हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा। अंत में एक क्वेश्चन आप सबके लिए एज अ बोनस क्वेश्चन, जिसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखेंगे एंड जिनका भी आंसर सही होगा उस पर हम लाइक और रिप्लाई भी करेंगे। इसके बाद टोटल तीन पार्ट और आएंगे आपके और आपका पूरा प्लम्बर ट्रेड थ्योरी कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन है 151 यहाँ पे, which pipe fitting is used to connect two pipes with different diameters in a straight line. Very important question. किसी पाइप फिटिंग का उपयोग दो पाइपों को अलग अलग व्यास के साथ एक सीधी रेखा में जोड़ने के लिए क्यों क्या, क्या मतलब किया जाता है, उसका नाम क्या है? तो ऐसी फिटिंग को हम बोलते हैं रिड्यूसर कपलिंग। क्या बोलते हैं? रिड्यूसर कपलिंग। कुछ इस तरह होता है। उसी जहां अगर स्ट्रेट जोड़ना होता तो हम क्या जोड़ते वहां पे, सिर्फ कपलिंग या सॉकेट। अगर सीधा सीधा जोड़ना होता और सेम डायमीटर की पाइप, मतलब सेम साइज की पाइप होती। यहाँ देखिए, यहाँ पे पतली पाइप है, यहाँ पे ये मोटी पाइप है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, रिड्यूसर। अगला क्वेश्चन है, when is solvent welded PVC pipe tested. विलायक वेल्डेड यानी सॉल्वेंट वेल्डेड जो पीवीसी पाइप होती है उनका परीक्षण कब किया जाता है? तो 24 घंटे बाद करते हैं, आफ्टर 24 आवर्स, यानी जब उन्हें हम पीवीसी वेल्ड कर दें, सॉल्वेंट से वेल्डिंग कर दें या सॉल्वेंट से जोड़ दें पीवीसी पाइप को, तो हमें 24 घंटे बाद उनकी टेस्टिंग करनी चाहिए। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला क्वेश्चन है, what the reason to use of hem packing on the pipe threads. Pipe thread पर हेम पैकिंग का करने का उद्देश्य क्या है? देखिए, जो थ्रेड होती है ना पाइप की, कुछ इस तरह से होती है, ये आपकी हो गई एक थ्रेड, एंड इसमें आपका अंदर इसके कोई थ्रेड फिर से फीमेल थ्रेड जो होती है, ये फीमेल थ्रेड मेल थ्रेड आपस में क्या होते हैं, जुड़ते हैं, ठीक है। इस तरह से आपकी पाइप बनती है। तो इन थ्रेड के बीच में जो मेटल गैप होता है ना, वहां से पानी का लीकेज हो सकता है, उसे रोकने के लिए हेम पैकिंग लगाई जाती है। तो क्यों लगा रहे हैं? Sealing pipe joint, pipe joint को सील करने के लिए। जैसे टेफ्लॉन लगाते हैं वैसे हेम पैकिंग भी लगती है जीआई पाइप वगैरह में। आप पीवीसी में टेफ्लॉन लगा देते हैं, जीआई में या इन सब में इस तरह की हेम पैकिंग लगाई जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what the reason for fixing mosquito proof coupling in overflow line of flushing cistern.
मॉस्किटो प्रूफ यानी मच्छर प्रूफ कपलिंग फ्लशिंग सिस्टम के अतिप्रवाह रेखा में फिक्स करने का कारण क्या है? तो उसमें मॉस्किटो कपलिंग इसलिए लगाते हैं जिससे क्या हो, आपका जो सिस्टर्न है, ठीक है, जिसे फ्लशिंग सिस्टर्न जो है उसमें क्या हो, मॉस्किटो ब्रीडिंग ना हो, मच्छरों का प्रजनन ना हो, उसमें मच्छर पैदा ना हो, इस वजह से वहां पे मॉस्किटो कपलिंग लगाई जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which is provided to reduce the effect of water hammer. Water hammer के प्रभाव को कम करने के लिए क्या मुहैया यानी प्रोवाइड किया जाता है पाइप में? वाटर हैमर क्या होता है, पानी जा रहा है, सडन आपने पानी का फ्लो स्टॉप कर दिया तो पानी में एक सडन जैसे आपने स्टॉप किया वो एक एनर्जी से बह रहा है सामने की तरफ, ठीक है, आपने उसको रोका या कहीं सडन एक मान लीजिए पानी ऐसे सीधी लाइन में जा रहा है, ठीक है, अब अचानक से आपने यहाँ पाइप पूरा मोड़ दिया, यहाँ जो पानी टकराएगा ना उससे एक इसमें जो वेव होगी, एक साउंड होगा, उसी को वाटर हैमर कहते हैं। तो वाटर हैमर कई बार क्या होता है, इतना ज़्यादा होता है कि पाइप में एक जर्क सा आता है और उससे फिटिंग वगैरह पे जो वाइब्रेशन होता है उससे धीरे धीरे फिर वहाँ से पाइप लीक करने लगता है जॉइंट। तो उस इफेक्ट को कम करने के लिए क्या करते हैं हम, उसके लिए लगाए जाते हैं surge relief valve at outer end. Pipe का जो बाहरी छोर होगा ना उस पर एक सर्ज रिलीफ वॉल्व लगाते हैं। सर्ज मतलब होता है सडन कहीं पे जब प्रेशर बढ़े, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, सर्ज कहते हैं। एक सर्ज आ गया लाइन में, ठीक है, तो उस सर्ज को क्या करते हैं, एक रिलीफ वॉल्व लगा देते हैं सर्ज का। ऐसा कुछ भी पीक आएगा वाटर हैमर का तो वो रिलीफ वॉल्व जो होता है उसको ओवरकम कर लेता है, पाइप पे उसका इफेक्ट नहीं पड़ता है। कुछ इस तरह दिखता है आपका सर्ज रिलीफ वॉल्व, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what the effect of water flow if suddenly arrested by a tap और वॉल्व। यदि नल या वॉल्व द्वारा अचानक अवरुद्ध किया जाए तो जल प्रवाह का क्या प्रभाव होता है। देखिए आपने सेम, आपने टैप ओपन किया, सडन आपने बंद कर दिया, तो क्या होगा, एक वाटर हैमर, उसी को कहते हैं वाटर हैमर। पाइप, पानी के पाइप के अंदर एक आवाज आएगी, ठीक है, उसी को क्या बोलते हैं, वाटर हैमर, क्योंकि सडन आपने पाइप जो वाटर का फ्लो था उसको रोका है। अगला क्वेश्चन है, what is chilling in pipe bending. Pipe bending में चिलिंग क्या है? चिलिंग, फिलिंग, ये सब वर्ड होते हैं पाइप बेंडिंग में। तो चिलिंग होता है कि cool the pipe after hot bending. आपने पाइप को गर्म करके क्या किया, मोड़ा, ठीक है, जनरली पीवीसी पाइप गर्म करके मोड़े जाते हैं और फिर क्या हुआ, उन्हें आपने सडन कूल कर दिया यानी ठंडा कर दिया, तो उसी को कहते हैं चिलिंग यानी ठंडा करना उसे। अगला क्वेश्चन है, what the name of pipe bender. इस पाइप बेंडर का नाम क्या है? तो यहाँ देखिए कि हाइड्रोलिक कह लीजिए पंप है, जैक है, ठीक है, इस पे एक हैंडल लगा हुआ है, यहाँ ब्लीड वाल्व है इसका, यहाँ पे एक इसका रिलीफ वाल्व रहता है, और यहाँ इसमें आप क्या करते हैं, ये आगे डाई फिक्स करके आप उसके थ्रू पाइप को क्या कर सकते हैं, बेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको कहते हैं हाइड्रोलिक बेंडिंग मशीन। क्यों? क्योंकि ये हाइड्रोलिक ऑयल से ऑपरेटेड है। आप ये पंप करते हैं, ऑयल यहाँ पे पंप होता है, इसके आगे से पिस्टन निकलता है और पाइप को फिर आप मोड़ सकते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, which type of bender is used for bending GI and MS pipe without sand filling. रेत भरे बिना जीआई व एमएस पाइप यानी माइल्ड स्टील और गैल्वनाइज्ड आयरन पाइप दोनों को किस प्रकार के बेंडर से हम मोड़ सकते हैं? Portable hand separated, hydraulic bending machine से, बेंच टाइप हैंड ऑपरेटेड या सिंपल बेंडर से। तो यहाँ पे हम हाइड्रोलिक बेंडिंग मशीन से बिना उसमें रेत भरे यानी बालू भरे जीआई और एमएस पाइप को मोड़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, which size of pipe are bent by cold bending method by using radius collar bending unit. एक आती त्रिज्या collar bending unit, radius collar bending unit बोलते हैं, उसका उपयोग करके कोल्ड बेंडिंग विधि से हम पाइप के किस साइज को मोड़ सकते हैं? तो राइट आंसर है अप टू 20 एम एम। यहाँ पे कुछ जगहों पे ऑप्शन बी जो है उसका हिंदी में ऑप्शन ए वाला ही छापा गया है, तो उस पर थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा, ऑप्शन ए सही है, अप टू 20 एम एम डाया, ऐसा आपके एग्जाम में नहीं आएगा। नेक्स्ट question, what the name of part marked as X in radius collar unit. यही आपका, इसी को कहते हैं रेडियस कॉलर यूनिट। इसमें एक रोलर्स लगे होते हैं, मूवेबल रोलर होते हैं, रेडियस कॉलर होता है, योक होता है, क्लैंप होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि जो एक्स के रूप में चिन्हित भाग है इसको क्या कहते हैं? यही है हमारा रेडियस कॉलर। क्या है? रेडियस कॉलर है। ये हमारा मूवेबल रोलर है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया? रेडियस कॉलर या त्रिज्या कॉलर। 162 नंबर क्वेश्चन है, what the size of pipe bent using inner formers in hydraulic bending machine. Hydraulic bending machine में इनर फार्मर का उपयोग करके पाइप के मोड़ का आकार क्या है? अप टू 60 एम एम डायमीटर यानी 60 एम एम व्यास तक, 65 एम एम व्यास तक, 70 या 75। राइट आंसर है 60 एम एम के व्यास तक के पाइप को हम हाइड्रोलिक बेंडिंग मशीन में इनर फार्मर का उपयोग करके मोड़ सकते हैं आसानी से। नेक्स्ट है question, which type of metal tube can be bent by using spring bender. Spring bender होता है, उसका उपयोग करके हम किस प्रकार की धातु ट्यूब को मोड़ सकते हैं? तो जनरली जो कॉपर ट्यूब होती है ना, तांबे की जो ट्यूब्स होती हैं, उन्हें हम स्प्रिंग बेंडर का यूज करके मोड़ते हैं। तो राइट आंसर आपका option number B, copper tube. Question है, what the part marked as X. X के रूप में चिन्हित भाग। अभी आपका क्या है, ये भी यहाँ पे पाइप बेंडिंग आप कर रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पे क्या है ये, अब ये आपका ट्राइपॉड है, ठीक, ये आपका हैंडल है, ठीक है। ये क्या हुआ आपका, फिर इसी को हम लोग कहते हैं इनसाइड फार्मर। क्या कहते हैं? इनसाइड फार्मर, ठीक। यहां पाइप लगा के आगे मोड़ सकते हैं। फिर नेक्स्ट है question, what the part marked X. अब यहाँ देखिए, अभी ये इनसाइड फार्मर था, ये पाइप लगी यहाँ पे, इससे आप हैंडल के सहायता से पाइप को मोड़ रहे हैं। अब ये वाला पोर्शन क्या है ये पूछा जा रहा है। इनर फार्मर है, हैंडल है, adjusting screw with lock nut है या पाइप गाइड है। तो ये है आपका पाइप गाइड। ये क्या कर रहा है, यहाँ पे जो लगा हुआ ना, एक तो इनर फार्मर हुआ जहां पाइप मुड़ती जा रही, ये है जो पाइप को गाइड कर रहा है ऐसे, ठीक है। और फिर आप हैंडल की सहायता से क्या कर रहे हैं, पाइप आपका मुड़ भी रहा है यहाँ पे।
नेक्स्ट है question, what the part marked as X. X के रूप में चिन्हित भाग क्या है? अब आपका हाइड्रोलिक बेंडिंग मशीन है, हमने पहले बताया ये क्या है आपका, इसको हम लोग बोलते हैं ब्लीड स्क्रू। क्या बोलते हैं? ब्लीड स्क्रू। एयर वगैरह आ जाती है, कुछ आ जाता है तो यहाँ से हम ब्लीड करके उसे निकाल सकते हैं। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका? Option number D, bleed screw. अगला क्वेश्चन है what the part marked as X. अब यहाँ फिर देखिए एक्स के रूप में चिन्हित भाग, ये आपका क्या है? वही जो रेडियस कॉलर, ठीक है, आपका था, तो ये है आपका रेडियस कॉलर, तो ये था। ये आपका क्या है? ये है मूवेबल कॉलर। क्या है? मूवेबल कॉलर, यानी घूम, आ, जो मूव कर सके, चल सके, वैसा कॉलर है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। नेक्स्ट है question, what the part marked as X. अब एक्स के रूप में चिन्हित भाग क्या है यहाँ पे? ये पाइप है आपका, यही है आपका क्लैंप। क्या है? क्लैंप है, जिससे हमने यहाँ पे इसको क्या किया हुआ है? क्लैंप किया हुआ है, पकड़ा हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है what the maximum size of tube can be bent in this method. इस विधि में ट्यूब के अधिकतम कितने आकार को मोड़ा जा सकता है? पंद्रह एम एम, अट्ठारह एम एम, पच्चीस या बत्तीस। राइट आंसर है फिफ्टीन एम एम, यानी पंद्रह एम एम तक की ट्यूब को। क्वेश्चन नंबर वन सेवेंटी है what the part marked as X. अब फिर से आपका एक बेंडिंग मशीन है, इसमें अब एक्स वाला पार्ट, अब इसमें इस पार्ट को बताना है क्या है, ठीक है, क्या बताना है? इस पार्ट को। ये इनर फॉर्मर था, हैंडल था, अब इस पार्ट को आपको बताना है क्या है। आपके ऑप्शंस हैं handle, tripod, pipe stop lever, inside former. तो इनसाइड फॉर्मर तो हो नहीं सकता, हैंडल हो नहीं सकता, ट्राइपॉड स्टैंड ये वाला है, बचा क्या आपका? पाइप स्टॉप लीवर, ये आपका pipe stop lever. 171 number question है what the part marked as X. X के रूप में चिन्हित भाग। ऐसे क्वेश्चन फिगर वाले बहुत आते हैं। अब यहाँ देखिए इस वाले स्क्रू को बताना है क्या है ये। इनर फॉर्मर तो ये वाला था आपका, ठीक है, ये adjusting screw with lock nut, lever, pipe guide, क्या है ये? तो ये है आपका adjusting screw with lock nut. ये एक एडजस्टिंग स्क्रू है, इसमें एक लॉक नट भी दिया है जिससे आप ये चीज एडजस्ट कर सकते हैं इस वाले पोर्शन को पाइप के डाया के अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन है what the part marked as X. X के रूप में चिन्हित भाग। अब इसमें फिर से देखिए एक्स के रूप में चिन्हित भाग आपसे पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे इसमें लगा होता है एक रिलीफ वाल्व। क्या लगा होता है? रिलीफ वाल्व, जिसे हम प्रेशर रिलीफ वाल्व कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। ध्यान दीजिए, ये रैम या हाइड्रोलिक सिलेंडर है, ये प्रेशर रिलीफ वाल्व, ये हैंडल, ये ब्लीड स्क्रू, ये ट्राइपॉड, यहाँ पे फिर आपके लगे हैं जो डाई होगा या फार्मर आप कह सकते हैं, और यहाँ पाइप लगा के उसे बेंड करते हैं। अगला क्वेश्चन है what is filling in pipe bending. Chilling हम लोगों ने देखा था, ठीक है, गर्म करने के बाद उसे ठंडा करना क्या होता है? चिलिंग। अब फिलिंग क्या है? पाइप बेंडिंग में फिलिंग क्या है? Cool the pipe after bending, ये तो आपका चिलिंग हो गया। Pack the inside of pipe, pipe के जो इनसाइड, ठीक है, pack the inside of pipe, inside of pipe जो है उसे पूरी तरह से पैक कर देना, उसे कहते हैं फिलिंग, ठीक है, जनरली सैंड वगैरह भर दिया जाता है उसमें। तो राइट आंसर है pack the inside of pipe, यानी पाइप को अंदर पूरा पैक कर देना।
अगला क्वेश्चन है what is template in pipe bending. Pipe bending में टेम्पलेट क्या है? पाइप हीटिंग डिवाइस है, पाइप बेंडिंग मशीन है, पाइप कूलिंग डिवाइस है या पैटर्न फॉर बेंडिंग है। तो टेम्पलेट वही होता है पैटर्न फॉर बेंडिंग। क्या बेंडिंग पैटर्न आपका होगा पाइप का, उसी को हम टेम्पलेट भी कहते हैं, बेंडिंग टेम्पलेट भी कहा जाता है उसे। अगला क्वेश्चन है which method is used, sorry which is the method to bend PVC pipe. PVC pipe को मोड़ने की कौन सी विधि है? Cold method, hot method, using bending machine, chilling method. तो पीवीसी को हम लोग हॉट मेथड से मोड़ते हैं, शीत विधि मत पढ़िएगा, ये रिपीट हो रहे हैं। हॉट मेथड यानी गर्म विधि से हम इसको बेंड करते हैं। ठीक है, तो ये हो गए आपके 175 क्वेश्चन पार्ट नंबर 17 के। अब आती बोनस क्वेश्चन की बारी, जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है। What the name of the pipe fitting, इस पाइप फिटिंग का नाम क्या है? कपलिंग, एल्बो, टी या यूनियन। जो भी सही होगा आप लोग कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर आपने जरूर किया होगा, नहीं किया तो प्लीज़ कीजिएगा। एंड सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा चैनल पे, क्योंकि आपको यहाँ पे पढ़ाई के साथ साथ जॉब और अप्रेंटिसशिप की भी अपडेट हमेशा हम देते रहते हैं। तो प्लीज़ हमारे साथ जरूर जुड़िएगा। थैंक यू वेरी मच, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।